असलामलीकूं मिली नहरो मैं हून असुल्द मलेक और मैं आपको सिखांगा डिजितल मार्केटिंग करने के लिए हम यहां पर यूज करेंगे फेस्बूक एड्स का फेस्बूक एड्स के लिए हमें कौन-कौन सी चीजों की जरूरत होती है यह कैसे हम रन कर सकते हैं और इसमे इस चीज को डिसकस कर लेते हैं सबसे पहले डिजितल मार्केटिंग में जो हम फेस्बूक एड्स को यूज कर रहे हैं तो फेस्बूक एड्स और इंस्टाग्राम एड्स दोनों चीजों को हम एक साथ लेकर चलेंगे बिसिकली जो मैटा प्लैटफॉम्स हैं पेरेंट कंप के उपर करना चाहें या एक ही आड्स दोनों प्लैटफॉम्स के उपर एक साथ रन करना चाहें तो भी हम कर सकते हैं इन चीजों को आगे जाकर हम डीटेल में डिसकस करेंगे और खुद कैंपेंज जहां उनको क्रियेट भी करेंगे सबसे पहले कोई भी एड्स रन करने के लिए हम से हमें एक तो चाहिए होता है एड्स मेनेजर या एड्स अकाउंट बट सबसे पहले हम क्रियेट करेंगे बिजनिस मेनेजर बिजनिस मेनेजर जैसा के नाम से ही जाहर है क्या करता है हमारे सारे बिजनिस को और्गनाइज करता है और मैनेज करता है इसके अंदर क् Facebook pages होते हैं, हमारे add managers होते हैं, add accounts होते हैं, अब add account क्या होता है, और add manager क्या होता है, हम अगर add manager की बात कर रहे हैं, तो एक ऐसा manager जिसके अंदर हम add accounts को run करेंगे, इनको हम फिर आगे जाके detail में खुद देखेंगे भी सी, अब हमारा कोई भी business होता है, उसको अगर हम free में promote करना चाते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम just एक Facebook post करते हैं, इंस्टग्राम post करते हैं, हम different groups में share करते हैं, हमारा जो page होता है, उसकी उपर हम उसको post कर देते हैं, यह तो तरीका होता है, हमारा organic marketing का, अब paid marketing क्या होती है, चाहिए होती है अब इसमें अगर देखा जाए तो हमारा एक product है फॉर एक्जमपल हमारा एक product है हम Facebook को पे कर रहे हैं कि इस product को हमने sell करना है e-commerce store के उपर तो e-commerce store के related हमें sales generate करना है अपने product के लिए अब Facebook हमारा एड जो दिखाता है Facebook कैसे बता सकता है Facebook के पास कौन सा algorithm किस तरह से काम करता है कि हमारा एड उन लोगों को ज्यादा दिखाया जाए जो कि उसको product को purchase करना चाहें अब हम जो भी daily Facebook को use करते हैं उसका data जो हमारा Facebook के पास होता है उस data से analyze करता है Facebook के कौन बंदा किन चीजों में इंट्रस्ट ले रहा है उस इंट्रस्ट बेस्ट पर सारे एड शो हो रहे होते हैं आप ने अगर खुद नोट भी किया हूं तो आपके जो Facebook है या Instagram है या कोई भी ऐसा platform है वह आपको आपके इंट्रस्ट के related ही ज्यादा तर products जो होते हैं ज्यादा तर जो एड होते हैं तो उसी चीज़ के related दिखा रहा होता है जैसा आपका इंट्रस्ट होता है उसी चीज़ के मुतलिक दिखा रहा होता है यह होता कैसे है for example अब एक product है for example हम एक shoes की बात कर लेते हैं यह watch की बात कर लेते हैं अगर हम वह जो sports shoes हैं या branded watches हैं उन चीजों के related सर्च करते हैं हम बात कर रहते हैं उन्हीं चीजों के या इस पाडिक़लार सफ मौडल के इंदर हम इंट्रस ले रहे हैं इस इंटरस्ट बेसं के इंट्रीम हो पर हमारा एक फ्रोफाइल है उसके आसी इंट्रस्ट बेस् promise के डार्ट के ओपर सब्सक्राइबं करना गा क्या होरी है अब business manager के अंदर हमारे different pages भी होंगे और ad managers भी होंगे ad manager होगा हमारा अब उस ad manager के अंदर हमारे different ad accounts होंगे एक ad account suppose हमारा है उसके बाद एक ad account हमारा एक client का है एक ad account दूसरे client का है different हमारे clients है उनके different ad accounts है वो हमने अपने पास उस ad manager के अंदर रखे हुआ है और इस ad manager को हमने business manager के अंदर रखा हुआ है या हमारे different clients के अगर business managers हैं या ad managers हैं अगर clients के ad managers हैं तो उन ad managers को हमने अपने business manager के अंदर रखा हुआ होगा उनकी admin access हमारे पास होगी यह advertiser access हमारे पास होगी यह कैसे advertiser access हम दे सकते हैं यह request कर सकते हैं इस चीज़ को आगे जाके हम complete detail में देखेंगे तो अब client का जो add manager है उसके उपर हम add run कर सकेंगे तो वो हमारा किसके अंडर होगा वो होगा हमारा business manager के अंदर अब अगर client के पास add manager की access line ने complete हमें नहीं दी client ने just add account की access हो दी है तो वो आएगा हमारा add manager के अंदर और add manager जो है हमारा वो है add business manager के अंदर तो अब उसके बाद अगर हमारे पास ad account भी है, ad manager भी है, business manager भी है, ये complete line हमारे पास clear है, तो अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम campaign create कर सकते हैं, वो campaign जो भी होगी किसी भी service के related हम run कर रहे होगी, वो ad manager के अंदर run होगी, उसके अंदर होगा हमारा ad account हो रहे होगी, अब for example हमारा जो business है उस business के related Facebook ने हमें क्या provide किया हुआ Facebook pages है तो उन Facebook pages को जिसके उपर हम अपना product या service दिखा रहे हैं और add run करना चाहते हैं तो उस particular page को हमारा जो business manager है उसके अंडर जो हमारा add manager आ रहा है add account आ रहा है उसके साथ हमें connect करना होगा ठीक है तो हमारी जो profile है उस profile के अंदर हमारा जो add manager है business manager है उसी के पास admin access होनी चाहिए या अगर admin access नहीं तो advertiser access at least होनी चाहिए advertiser से हम just ads run कर सकते हैं और stats लेक्स सकते हैं admin access में हम सारी चीज़ों को added भी कर सकते हैं बहुत जादे control होता है यह बहुत strong access होती है तो अब हम इस चीज़ को देखते हैं कि अगर हमारे पास add manager है add account है तो हम campaign तो create कर सकते हैं लेकिन अगर हमारे पास एक business है अगर हम एक business run कर रहे हैं तो business run करने के लिए हमें facebook page चाहिए होगा ना कि हमें profile अलाइदा से चाहिए होगी आपने कभी भी किसी business के नाम से profile नहीं देखी होगी business के नाम से हमारे पास different pages होते हैं तो हम उसी के related हम groups भी create कर सकते हैं बट accounts जो होते हैं profile होती है वो नहीं होती business के अब इसमें क्या चीज़ है facebook ने हमें ये चीज़ तो provide कर रहे हैं हम personal profile सो create कर सकते हैं बट business created हम profile create नहीं करते pages create करते हैं अब अगर हमने facebook ने ये कहा हुए कि आप pages create करें लेकिन हम फिर भी pages create करने के बज़ाए profiles create करते हैं तो फिर क्या होता है जब हमें verification करवानी होती है identity verification करवानी होती है तो अब हमारा जो business है business के name से तो हमारे पास documents है उसमें ID verification किसी person की तो नहीं होगी तो हम verify नहीं करवा पाएंगे अपने business को तो उस चीज़ के लिए भी हमें इसलिए facebook की ये बात मान का business के लिए profiles ही बनाने होती है business के लिए हमें pages ही बनाने होते है personal use के लिए हम सिर्फ profiles बना सकते है अब जो add account होता है उसके अंदर हमारी ran होती है campaigns अब एक business के related हम तीन से चार पांच campaigns at a time for example run कर रहे है for example अब मैं एक example देता हूँ हमारा एक college है ठीक है एक client है जिनका college है या university है अब उनके लिए हम admission campaign run कर रहे हैं तो admission campaign के अंदर हम ad sets run करेंगे ad sets किस चीज़ के लिए होंगे for example डिफरेंट जो अब एक college है उसके related हमारे पास जो जितनी भी campaigns है उनके अंदर हम जो ad set run कर रहे हैं वो different degree programs के हो सकते हैं तो उन degree programs के related 4 से 5 degrees है उनके पास ठीक है तो उनके related हम जो है different campaigns run नहीं करेंगे एक ही campaign के अंदर हम different ad sets बना देंगे और ad sets के अंदर जो है हमारे ads run होंगे इस तरह से ये सारा model काम करता है ad manager किस तरह से बनाया जाता है उसके अंदर हम business account किस तरह से create करते है business manager, ad manager, उसके अंदर ad account, फिर campaigns किसे create करते है इन सारे चीज़ों को आगे जाके detail में हम discuss करेंगे अभी तक हमने just इस सारे model का overview देखा और just हमने इसका introduction देखा कि सारा model काम किस तरह से करता है thank you